औरतों के हकूक़ के हवाले से ही बात कर लेते हैं कि पीरियड जो होते हैं, जो औरतों के जो मेंसेस होते हैं, उसके ऊपर एक गंदगी का मैसेज दिया गया कि ये गंदगी नपाक नजिस चीज़ है, यानी एक ये गंदी चीज़ है, इससे दूर रहो। यानी जैसे you know आप उसको गंदी कैसे कह, अब हर बंदे, हर बंदा जो पखाना बड़े मज़े से जाके टॉयलेट की सीट के ऊपर जाकर पूं पूं गा रहा होता, तो वो आपके अंदर जिस्म के अंदर से ही निकल रहा होता ना। तो लेकिन आपने आपको उसको नपाक और पलीत कहने की क्या जरूरत है, यानी हकारत का इजहार क्यों करना? तो लेकिन रसूल अल्लाह ने उस तरह हकारत का इजहार नहीं किया, लेकिन क्योंकि रसूल अल्लाह जो ख़वातीन से एक मैंने आपको बताया थोड़ा प्यार करने वाले इंसान थे <laughs> तो ये इसके ऊपर पूरी एक Quran की आयत है कि जब इन औरतों को पीरियड आए हुए हों, मेंसेस हुए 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 हों, तो वो नपाक हैं, यानी ये गंदगी है, कहो ये गंदगी है और मैं इससे दूर रहूंगा, और अपनी बीवियों के साथ कोई डिंग डोंग करने की कोशिश या उनके पास जाने की भी कोशिश मत करना जब तक कि वो पाक साफ ना हो जाएं। और जब वो पाक साफ हो जाएं तो फिर you know जो मर्जी करो उनके साथ, औरतें तुम्हारी खेतियां हैं, जैसे मर्जी आओ। तो इसके ऊपर एक, और ये क्योंकि उनकी निजासत की वजह है, उनको, उनको पलीत कहा गया, इसलिए उनको एतकाफ़ करने की इजाज़त नहीं दी गई वगैरह वगैरह, जो काबे में आप नहीं जा सकते। तो इसी तरह की अब ज़रा रसूल अल्लाह की अपने हरकतें देख लेते हैं कि Sahih Bukhari 297 में हज़रत आयशा फरमाती हैं कि हज़रत मोहम्मद मेरी गोद में सर रख के Quran पढ़ा करते थे जब मेरे पीरियड हुए हुए होते थे। इसी तरह Sahih Bukhari की 303वीं हदीस है कि जब ये मैमूना बता, बता रही हैं कि जब मैमूना उनकी एक बीवी थी, उन्होंने वो बता रही हैं कि जब रसूल अल्लाह को जब मुझे पीरियड हुए होते थे तो रसूल अल्लाह मेरे साथ आके you know फॉन्डल करते थे, you know पूरा डिंग डोंग तो नहीं करते थे, लेकिन you know धबड़ धूस पूरा डिंग डोंग काम नहीं करते थे, बस ऊपर ऊपर से कर लेते थे काम। Wanted to fondle any of his wife during the period, he used to ask her to wear an izar. इजार एक, यानी वो कहते थे कि इजार पहन लो, यानी जो आपका जो you know जो प्राइवेट पार्ट्स वाला जो हिस्सा है उसके गिर्द एक कपड़ा लपेट लो। कपड़ों की कमी होती थी उस ज़माने में, <laughs> तो, तो वो कहते हैं उधर कपड़े कुछ पहन लो और फिर जफी जुफी। <laughs> नो सोशल डिस्टेंसिंग। <laughs> तो ये ये रसूलुल्लाह क्या करते थे Sahih Bukhari 303 के मुताबिक। अच्छा जी, इसी तरह इब्न अब्बास कहते हैं कि जब एक बंदा अपनी बीवी के साथ डिंग डोंग कर ले, जब उसको पीरियड हुए हुए हों, तो उसको एक दिनार देना चाहिए। एक दिनार का मतलब बनता है तकरीबन 230 डॉलर आज की कीमत में। लेकिन अगर वो तब डिंग डोंग करता है जब उसके पीरियड खत्म होने वाले हैं, तो आधा दिनार दे, यानी 115 डॉलर। अब अगर किसी ने डिंग डोंग कर लिया है, ये उनका अंदर का मामला है, आपने हर जगह अपनी लात जरूर घुसानी है। नहीं, इधर अब रसूल अल्लाह को खुद ये काम पसंद नहीं था। अब अभी बहुत सारे लोग हैं जो वैम्पायर बने फिरते हैं, <laughs> कहते हैं आ, मुझे खून पीना है। <laughs> तो अब कोई जो काम कर रहा है वो चार दीवारी में कर रहा है, उसको करना था नहीं वहां पे भी no no you know this is very bad, you can not have ding dong जब पीरियड हुए हुए हों। तो आपने अगर शुरू में कर लिया, यानी आप, क्योंकि आपने, आपको पता है कि अब आपको कितने चार पांच दिन वेट करना पड़ेगा, तो आपको ज़्यादा बड़ा जुर्माना देना पड़ेगा। और अगर आपने एंड में किया, यानी you know थोड़ा बहुत इधर उधर से, you know sorry sir पता नहीं लगा मुझे, तो कोई बात नहीं, आधा दिनार देना पड़ेगा। तो ये आपकी सजा मुकर्रर की गई है। देखें जी, जो कहा जाता ना, अब औरतों के हवाले से बात हो, वैसे सारी औरतों के हवाले से अनफॉर्चुनेटली ये आ, मैं ये मैं जिस तरह ये बात करता हूँ, कई औरतों को वैसे मुझे लगता है बुरा भी लगता है, तो मुझे कुछ शिकायत आने लग गई हैं ख़वातीन की तरफ से। तो मैं आपके सामने हाथ जोड़ के कहता हूँ कि मैं इक्वालिटी का सबसे बड़ा चैम्पियन हूँ, कि औरतों को की बराबरी के हकूक़ की मैं हमेशा बात करता हूँ। ये जो थोड़ा सा मैं जो तंजिया मेरा जो लहजा होता है, या अगर आपको लगे कि ये मजाक कुछ ज़्यादा ही लाइन से बाहर होता जा रहा है, उसका मैं आपको सिर्फ यही बता दूँ, मैं उसी ज़बान में बोल रहा हूँ जिस ज़बान में ये लोग समझते हैं। और ये नाइंसाफ़ी है जिसके बारे में मैं बात कर रहा हूँ। अब उसमें एक तो एक बहुत बड़ी वजह ये भी है कि ये ऐसी गंदी गंदी बातें हैं कि जो मैं आम, यानी मुझे, मैं हमेशा से एक शाय किस्म का बंदा रहा हूँ, और मुझे, और अब ये मुझे शर्म आती है जब मैं लोगों के सामने बात कर रहा हूँ, तो ये एक तरीके की मेरी झेंप होती है, ये एक तरीके की मेरी शर्म होती है कि मुझे ये बात करते हुए थोड़ी सी शर्म आ रही होती है कि ये मैं इसके बाद ये ये मैं कैसे उर्दू में इसको कहूँ। अंग्रेज़ी में ये बात चल जाती है, बड़ी मज़े की बात है वैसे कि अंग्रेज़ी में आप गंदी गंदी, बहुत ज़्यादा गंदी गंदी बातें भी कर जाते हैं, लेकिन वो गंदी लगती नहीं है। लेकिन उर्दू में ये बातें, शायद हमारा कल्चर ऐसा है कि हम उस तरह की बातें करते नहीं, लेकिन सबसे गंदी दुनिया की गालियां जो हैं वो भी हमारे कल्चर में ही हैं शायद। तो ये अजीब एक दोहरा मेयार सा, तो इसलिए इसको प्लीज, ये आपको मेरी ओवरऑल जो मेरी आ, मेरा जो विजन है उसकी आपको, उसका आपको एहसास होना चाहिए कि मैं औरतों के इक्वल अपॉर्चुनिटीज़ के का सबसे बड़ा बिलीवर हूँ और इसके ऊपर मैं अक्सर बोलता रहता हूँ और अक्सर बात करता रहता हूँ और मौलवियों की बजाता रहता हूँ इसी मामले के ऊपर औरत मार्च पे इसीलिए मैं उनका औरत मार्च का हमेशा हर साल भरपूर तरीके से उनका साथ देता हूँ, उनके बैनर्स को प्रमोट करता हूँ वगैरह वगैरह। तो प्लीज़ ये जो अगर आपको कोई गलत अंदाज़ा मिलता कि मैं कोई you know शरारत कर रहा हूँ तो इसको ऐसा मत समझिएगा।
मेरे इस नेक काम को जारी रखने के लिए मुझे PayPal या Patreon पर ज़रूर सपोर्ट कीजिए ताकि मैं अपना पैगाम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचा सकूँ।